खांसी की समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन प्रेस्क्राइब किया जाता है। ड्राई कफ यानी सूखी खांसी की समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन प्रेस्क्राइब किया जाता है। नेज़ल कॉन्जेस्टन की समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन मरीज़ को प्रेस्क्राइब किया जाता है। जब किसी का नाक जाम हो जाता है तो उस समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन प्रेस्क्राइब किया जाता है। और इस मेडिसिन का डोज किस प्रकार की दिक्कत, किस प्रकार की तकलीफ़, मरीज़ को क्या रोग रहता है या फिर क्या तकलीफ़ रहता है, कौन कौन सी बीमारी में डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन प्रेस्क्राइब किया जाता है, इस मेडिसिन का डोज क्या होता है, इस मेडिसिन का साइड इफ़ेक्ट क्या होता है, यह मेडिसिन लेना कैसे होता है, यह मेडिसिन कौन ले सकता है, कौन नहीं ले सकता है, इस ये मेडिसिन डॉक्टर के द्वारा किस प्रकार से डोज निर्धारित करके लेने के लिए बताया जाता है, इसके बारे में आज हम आपको पूरा डिटेल से हिंदी में जानकारी बताएँगे। नेज़ल कॉन्जेस्टन की समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन मरीज़ को प्रेस्क्राइब किया जाता है। नेज़ल कॉन्जेस्टन में क्या होता है, जैसे कि अगर किसी का नाक जाम हो जाता है तो उस समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन प्रेस्क्राइब किया जाता है। एलर्जी कंडीशन में इस मेडिसिन का उपयोग डॉक्टर मरीज़ को करने के लिए देते हैं, जैसे कि अगर आपको बहुत ज़्यादा छींके आता है या फिर आपको छींक आने की समस्या रहती है तो उस समस्या में भी डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन प्रेस्क्राइब किया जाता है। नाक से पानी बह रहा हो या फिर आँखों से पानी बह रहा हो, आपको बहुत ज़्यादा छींक आ रहा हो, गले में खराश की समस्या हो जाता है, तो इन सारी समस्याओं को ठीक करने के लिए डॉक्टर ये मेडिसिन मरीज़ को प्रेस्क्राइब करते हैं। और अगर गले में इरिटेशन जैसा महसूस होता है तो उस समस्या में भी डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन मरीज़ को प्रेस्क्राइब किया जाता है। ये मेडिसिन खांसी की समस्या को ठीक करने का काम करता है, यानी सूखी खांसी की समस्या को ठीक करने का काम करता है। और जैसे कि अगर किसी को हल्का फुल्का बलगम भी आता है खांसी के साथ में तो उस समस्या को भी ये ठीक करने का काम करता है। आपने देखा होगा कि जब किसी को खांसी आने लगता है तो एक टाइम कभी कभी किसी को एक टाइम आता है, यानी अगर उसे रात को सोते टाइम खांसी की समस्या आएगा तो उतने टाइम आता है, या फिर दिन में खांसी की समस्या कंटिन्यू आता रहता है, तो इन सारी समस्याओं को, खांसी की समस्याओं को ठीक करने का काम करता है। खांसी आपने देखा होगा कि अक्सर करके सर्दियों के मौसम में बहुत ज़्यादा लोगों को खांसी की समस्या आता है, तो उस समस्या को ये ठीक करने का काम करता है। डॉक्टर के द्वारा खांसी की समस्या में ये मेडिसिन प्रेस्क्राइब किया जाता है। चलिए अब हम आपको इस मेडिसिन के डोज के बारे में बताते हैं। ये मेडिसिन डॉक्टर के द्वारा किस प्रकार से इस मेडिसिन का डोज निर्धारित करके लेने के लिए बताया जाता है। जैसे कि इस मेडिसिन का डोज, जो डोज होता है, डॉक्टर मरीज़ की दिक्कत और उसकी समस्या और उसके एज और उसकी बॉडी वेट और अपने एक्सपीरियंस के अनुसार इस दवा का डोज निर्धारित करके लेने के लिए बताते हैं। लेकिन जो एडल्ट में इस मेडिसिन का डोज होता है, ये दिन में दो बार लेने के लिए बताया जाता है। चलिए अब हम आपको इस मेडिसिन के साइड इफ़ेक्ट के बारे में बताते हैं। इस मेडिसिन का क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकता है। जैसे कि ये मेडिसिन लेने के बाद में अगर आपको नोजिया की समस्या होने लगे, वोमिटिंग के जैसा महसूस होने लगे, कॉन्स्टिपेशन की समस्या होने लगे, पेट में दर्द की समस्या होने होने लगे तो ये मेडिसिन तुरंत आप बंद कर दें और अपने डॉक्टर या pharmacist से तुरंत संपर्क करें। इसके अलावा यदि आपको और कोई साइड इफ़ेक्ट देखने को मिले तो तुरंत ये मेडिसिन बंद कर दें और अपने डॉक्टर या pharmacist से आप तुरंत संपर्क करें। इसके अलावा यदि आपको और कोई दिक्कत और कोई समस्या है तो एक बार अपने डॉक्टर या pharmacist के पास आप जाएं, आप अपनी दिक्कत परेशानी बताएं। उसके बाद में कोई भी मेडिसिन, कोई भी दवा लें। कभी भी आप कोई भी मेडिसिन, कोई भी दवा खुद से उपयोग ना करें।